ये अव्यत् इशारे, समय की समेपता परमान, अव्यत् फरिष्टा बनो 25. संपनता अचल स्थिती का अनुभव कराती है, जब सब बातों में संपन बनेंगे, तब ये आँख वो बुद्धी किसी तरफ नहीं डूबेगी, सदा रुहानियत में रहेंगे, अनेक व्यत् संकलपों वा अनेक तरफ बुद्धी वा द्रिष्टी जाने से परे, सर्व विकारों से फारिक और अपने बाप द्वारा मिले हुए खजानों में सदा रमन करते रहेंगे, अन्य कोई संकलप करने की फुर्सत ही नहीं होगी, ओम शंती